जय हिंद दोस्तों, कुछ टेक्नीशियन भाइयों ने मुझसे पूछा कि क्या A H U air handling unit की कॉइल को भी डिस्क्लीनिंग किया जाता है, तो मैंने सोचा एक वीडियो ahu full overhauling पर बना दिया जाए। अगर आप भी एच वी ए सी टेक्नीशियन हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा और भी ऐसे उपयोगी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। ए एच यू की कॉइल्स में जो पानी सर्कुलेट होता है वह चिलर प्लांट के इवेपोरेटर से आता है। यह पानी बहुत ही सेपरेट होता है। सिस्टम तो ये है कि इवेपोरेटर का पानी पूरी तरह से आरओ प्लांट से आना चाहिए। लगभग जितने भी चिलर प्लांट लगाए जाते हैं उसके इवेपोरेटर के पानी के लिए आरओ प्लांट भी लगाया जाता है। लेकिन हमने कई साइट्स पर देखा कि दो चार साल बाद जब आरओ प्लांट ख़राब हो जाता है तो आरओ प्लांट को रिपेयर ना कराकर इवेपोरेटर में जाने वाले पानी को बिना आरओ के ही डायरेक्ट बाईपास कर दिया जाता है, जो कि बिल्कुल भी सही तरीका नहीं है। वैसे चिलर प्लांट और एएचयू की कॉइल्स में पानी जाने से पहले कई फिल्टरों से फिल्टर होकर जाता है और ये पानी चिल्ड भी होता है, जिससे एएचयू की कॉइल्स में स्केल्स बहुत कम ही जमता है। फिर भी पानी में कुछ ना कुछ हार्डनेस तो होता ही है, जिससे पाँच छः साल बाद एएचयू की कॉइल्स में स्केल्स जमने लगता है। जब कॉइल्स में स्केल्स आ जाता है तो एएचयू का परफॉर्मेंस धीरे-धीरे कम होने लगता है। तब बेहतर यही होता है कि एएचयू की कॉइल्स को डिस्क्लीनिंग पंप से अच्छे से डिस्क्लीन कर लिया जाए। जैसे हम लोग चिलर प्लांट के कंडेंसर को पंप से डिस्क्लीनिंग करते हैं और सभी कॉपर ट्यूब की ब्रशिंग भी करते हैं, वैसे हम एएचयू की ट्यूब्स मतलब कॉइल्स को ब्रशिंग नहीं कर सकते हैं, सिर्फ पंप से डिस्क्लीनिंग ही किया जाता है। इसके लिए एएचयू की कॉइल्स में जो इनलेट और आउटलेट के पानी का मेन पाइप आता है, उन दोनों पाइपों में वाल्व लगे होते हैं। उन वाल्वों को पूरी तरह बंद करके एएचयू की कॉइल्स का पूरा पानी जो एयर पर्जिंग वाल्व लगे होते हैं उससे बाहर निकाल दिया जाता है। ये देखो, ये एयर पर्जिंग वाल्व इनलेट और आउटलेट दोनों पाइपों में लगे होते हैं।
बस हमें पानी निकालकर ये वाल्व जिस भी साइज के हैं, या तो वो हाफ का होगा या तो थ्री फोर का होगा, दोनों में एक एक ये इस टाइप का निपल लगा देना है। फिर दोनों में से किसी भी एक निपल में एक एक फ्लेक्सिबल पाइप लगाकर उसको डिस्क्लीनिंग पंप के डिस्चार्ज लाइन वाले लाइन में लगा देना है। जो दूसरा वाला निपल है उसमें एक दूसरा फ्लेक्सिबल पाइप लगाकर उसको ड्रम में डाल देना है। डिस्क्लीनिंग पंप के सक्शन लाइन में भी एक फ्लेक्सिबल पाइप लगाकर उसको भी ड्रम में डाल देना है। अब ड्रम में जिस भी केमिकल से डिस्क्लीनिंग करना है वो केमिकल डालकर डिस्क्लीनिंग पंप को चला देना है। अब ये केमिकल एएचयू की कॉइल्स में एक साइड से जाएगा, दूसरे साइड से वापस आएगा। ये सर्कुलेशन प्रोसेस कम से कम 12 से 14 घंटे करवाना है। 12 से 14 घंटे बाद पूरा केमिकल बाहर निकाल देना है। उसके बाद अगर न्यूट्रलाइजर चलाना है तो 30 से 45 मिनट न्यूट्रलाइजर सर्कुलेट करवाना है। फिर 30 से 45 मिनट बाद न्यूट्रलाइजर भी पूरा कॉइल से बाहर निकाल देना है। अब ये मेन वाले एक वाल्व को ओपन करके पानी को कॉइल्स के अंदर इन कराना है, फिर उस पानी को भी बाहर निकाल देना है। ये पानी वाला प्रोसेस भी तीन चार बार करना है। उसके बाद दोनों वाल्व को खोलकर अगर एयर बनी है तो एयर पर्जिंग वाले वाल्व से निकाल दीजिए। अब आप एएचयू को सर्विस पर ले सकते हैं। अब एएचयू पूरी तरह से नया हो गया है। दोस्तों, अगर आपका कोई सुझाव है तो वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपना सुझाव ज़रूर दीजिए। धन्यवाद।